hello friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल AARTI stitching में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम organza fabric के ब्लाउज़ की back neck design आपके साथ शेयर करेंगे और ये हम 36 साइज़ पे बनाएंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम ब्लाउज़ की लेंथ लेंगे। जो भी हमारी लेंथ है उसमें हमें 1 इंच प्लस करके लेना है मार्जिन का। तो लेंथ लिए हमने 14.5 इंच, शोल्डर लेंगे 7 इंच, आर्म होल भी लेंगे 7 इंच। ये हम बोट नेक बना रहे हैं। अब चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे 9 इंच और 2 इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन। मार्जिन आप 1.5 इंच भी रख सकते हैं। तो इस तरीके से हम लाइनों को सीधा करेंगे। हम नीचे से कमर के लिए निशान लगाएंगे तो 7 इंच और 2 इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन। बैक टक्स भी हमारे उसी में आ जाएंगे। अब आर्म होल में 1.5 इंच की गोलाई दे देंगे। तो इस तरीके से हम निशानों को लगाने के बाद पहले इसकी कटिंग करेंगे, उसके बाद हम गले के लिए निशान लगाएंगे। तो इस तरीके से हमने कटिंग कर ली है। अब हम गले के लिए निशान लगाएंगे। तो गले की चौड़ाई लेंगे हम 4 इंच। तो 4 इंच पर निशान लगाने के बाद अब हम गले की लंबाई लेंगे 3.5 इंच। अब हल्के हाथों से हम बोट नेक का शेप दे देंगे। तो इस तरीके से हमने बोट नेक का शेप बना लिया है। अब उसके नीचे हम 1 इंच पर निशान लगाना है और एक निशान हम 7 इंच पर लगाएंगे। अब चौड़ाई में हम 3 इंच ले लेंगे दोनों तरफ। इस तरीके से हम अब चौकोर बॉक्स बना लेंगे। तो हमारी डिज़ाइन के लिए निशान हमने लगा लिए हैं। अब हम पेपर पेस्टिंग लेंगे और इस पर हम पेपर पेस्टिंग रखेंगे। तो इस तरीके से हमें पेपर पेस्टिंग को डबल फोल्ड रखना है। तो फोल्ड वाली साइड से हम इस तरीके से रखेंगे और उन्हीं निशानों को हम पेपर पेस्टिंग पर बना लेंगे। तो पेपर पेस्टिंग पर निशानों को बनाने के बाद अब हम पेपर पेस्टिंग की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें कटिंग करना है। हमें बाहर से 1-1 इंच दूरी से इसकी कटिंग करना है। तो इस तरीके से हमें दोनों की अलग अलग कटिंग कर लेना है। बीच में हमारी जो गले की डिज़ाइन है उसको हम अलग कर लेंगे और हमने जो बोट नेक का शेप बनाया है उसकी कटिंग हम अलग कर लेंगे। तो इस तरीके से गले की कटिंग करने के बाद हमने अस्तर को रखकर ही मेन फैब्रिक की कटिंग कर ली है। अब दोनों को हम बराबर मिला के रखेंगे। मेन फैब्रिक को हमें सीधा रखना है, ऊपर से हम अस्तर रखेंगे और फिर हम सीधी कमर पर सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से हमें सीधी सिलाई लगा लेना है। अब हम दोनों को पलटते हुए इसके जॉइंट को अस्तर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई और लगाएंगे।
तो इस तरीके से अब हम इसको पलट कर चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे। तो हमें अच्छे से चारों तरफ से सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी हम कटिंग कर देंगे। तो इस तरीके से हमें इसकी अच्छे से फिनिशिंग कर लेना है। तो इस तरीके से हमने ब्लाउज़ की फिनिशिंग कर ली है। अब इसको हम साइड में कर देंगे। और अब हमने जो गले के लिए पेपर पेस्टिंग की कटिंग की थी उसको हम अस्तर पर रखेंगे। अच्छे से पिंस लगाने के बाद इसमें हम चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे। आप चाहें तो इसे प्रेस से भी चिपका सकते हैं। मैं इसमें सिलाई लगाऊंगी। अब बाहर से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको काट के अलग कर देंगे और इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इस तरीके से हम बाहर से एक सिलाई और लगा लेंगे। तो सिलाई लगाने के बाद इसको डबल फोल्ड करते हुए कट लगा लेंगे। ब्लाउज़ में भी हम बीचों बीच डबल फोल्ड करके कट लगा लेंगे। तो दोनों को सेंटर को बराबर मिलाते हुए रखेंगे और अब हम गले पर सिलाई लगाएंगे। तो पेपर पेस्टिंग के किनारे से हमें इस पर इस तरीके से सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद बीच में जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको काट के अलग कर देंगे और छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे पूरे में। तो कट्स हमें अच्छे से लगाना है क्योंकि इससे हमारा कपड़ा अच्छे से फोल्ड हो जाता है। अब इसको हम अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए ऊपर से एक सिलाई और लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमें गले की फिनिशिंग कर लेना है। तो हमने गले की फिनिशिंग अच्छे से कर ली है। अब इसके बाद हमने बीच में जो डिज़ाइन बनाई थी उसको भी हम अस्तर पर रखेंगे और इस तरीके से हमें चारों तरफ से सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लेना है। अब इसको हम ब्लाउज़ में रखेंगे। तो इस तरीके से पहले हम इसके सेंटर पर सीधी लाइन खींच लेंगे। तो ब्लाउज़ के सेंटर पर भी हम लाइन खींच लेंगे। तो इस तरीके से हमें डबल फोल्ड करना है। तो इस तरीके से हम दोनों के सेंटर को बराबर मिलाते हुए रखेंगे और हम बीचों में बीच इसमें अच्छे से पिंस लगा लेंगे। तो इस तरीके से हमें चारों तरफ अच्छे से पिन लगा लेना है जिससे हमारा कपड़ा अच्छे से सेट रहे। अब हम इसमें चारों तरफ से सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई हमें पेपर पेस्टिंग के बिल्कुल पास पास से लगाते जाना है। तो इस तरीके से हमें अच्छे से इसमें सिलाई लगाना है। सिलाई लगाने के बाद अब हम बीच के कपड़े को काट के अलग कर देंगे।
और इसमें चारों तरफ से कट लगाने के बाद इसको अच्छे से हम फोल्ड कर देंगे। तो इसको अच्छे से फोल्ड कर लिया है। अब हम बैक टक्स डाल लेंगे। तो हमें दोनों तरफ टक्स लगा लेना है। तो इस तरीके से हमने गले की फिनिशिंग कर ली है और बैक टक्स डालकर भी इसको रेडी कर लिया है। अब हमने दो 6-6 इंच की पट्टियाँ कट की थी और उसको डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाने के बाद इनको इस तरीके से हम पलट के सीधा कर लेंगे। तो इनको हमने 5.5 या 6 इंच की कट की है। इसको डबल फोल्ड करने से ये हमारी 2.5 या 3 इंच की हो जाएगी। अब दोनों साइड से हमें पट्टी लगाना है। तो इस तरीके से हमें इसमें दोनों साइड से लेस लगाकर इसको कंप्लीट करना है। तो ये पट्टी हमने जो ब्लाउज़ में गले की बीचों बीच कटिंग की है उसके हिसाब से हमें चौड़ाई लेते हुए इनको इस तरीके से हमें कटिंग करना है। जितनी भी आपके ब्लाउज़ में ये डिज़ाइन की चौड़ाई है उतनी ही हमें ये छोटी छोटी बो बनाकर रेडी कर लेना है। तो इस तरीके से हम बीचों बीच रखेंगे दोनों को और पिंस लगाने के बाद इनमें हम सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से हम अब चारों तरफ से सिलाई लगा के इनको जॉइंट कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें लेस भी लगा सकते हैं चारों तरफ। तो इस तरीके से हमने इनमें सिलाई लगा ली है। तो हमने सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लिया है। अब हम छोटे छोटे चौकोल टुकड़ा कट करेंगे और उनको इस तरीके से हम डिज़ाइन बना के रेडी करेंगे। तो इस तरीके से हमें कुछ डिज़ाइंस बना के रेडी कर लेना है। तो हमने यहाँ डिज़ाइन बना के रेडी कर ली है। अब इसको हम ब्लाउज़ में जॉइंट करेंगे। तो यहाँ हमने बोट नेक बनाया है, वहाँ हम इस तरीके से इसको जॉइंट करेंगे। तो इस तरीके से हम पूरे गले पर इसको लगा देंगे।
तो इससे हमारे ब्लाउज़ का लुक और भी अच्छा हो जाएगा। आप इसमें लेस भी लगा सकते हैं और हमने जो डिज़ाइन बनाई है उनमें बीचों बीच आप मोती भी अटैच कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने इस डिज़ाइन को गले पर लगा लिया है। अब एक नीचे से हम सिलाई और लगा देंगे, इससे हमारी डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगी। तो इस तरीके से हमारी ये सुंदर सी डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो गई है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और समझ में भी ज़रूर आया होगा। मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको इस डिज़ाइन को बनाना बताया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर करें एंड चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।